Welcome back viewers, आज मैं हाजिर हूँ आपके साथ फिर से एक नई recipe लेके। Tiffin के लिए खास मैंने ये recipe तैयार की है। ये recipe आपको देखने में जितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी उतनी ही tasty लगने वाली है और बहुत ही ज़्यादा healthy होने वाली है, क्योंकि आप इसको देख पा रहे हैं इस recipe को फुल ऑफ वेजीज है। तो यहाँ पे हमें इससे फुल टू फुल एनर्जी भी मिलेगी और जिसे भी आप इस recipe को बना के खिलाएंगे बार बार वो आपकी बहुत तारीफ करेगा और आपसे जरूर ये recipe बनाने को कहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले recipe को बनाने के लिए हमें हरी चटनी तैयार करनी है। तो यहाँ पे हरी चटनी तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे फ्रेश धनिया की पत्ती ले ली है, जिसे मिक्सर जार के अंदर ऐड किया है। हरी मिर्ची ऐड करेंगे, लहसुन की चार से पांच कलियां ऐड करेंगे, छोटा सा अदरक का टुकड़ा ऐड करेंगे। यहाँ पे सफेद नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार। टेस्ट को और डाइजेशन को बढ़ाने के लिए थोड़ा सा काला नमक भी ऐड करेंगे और इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे हम दही ऐड करेंगे। दही को स्किप ना करें, टेस्ट बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जो कि ग्राइंडिंग में मदद करेगा। तो यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे लिड को क्लोज करके और चटनी को पीस के कर लिया है तैयार। तो यहाँ पे हम जो पिसी हुई चटनी है इसे एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे, जिससे कि हमें इसे अप्लाई करने में आसानी मिलेगी। तो अभी नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे Paneer का टुकड़ा ले लिया है। अभी हम इसे इस तरह से क्यूब्स बना लेंगे और इन क्यूब्स को हमें मैरिनेट करना है। तो सबसे पहले हम इसमें नमक ऐड करेंगे, यहाँ पे ऑरिगेनो ऐड करेंगे थोड़ा सा, और ऑरिगेनो के बाद हम थोड़ा सा Chilli flakes स्प्रिंकल करेंगे। और इन सारी चीजों को स्प्रिंकल करने के बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा Olive oil ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे मैरिनेट करके और लगभग पाँच से छह मिनट तक छोड़ देंगे, जब तक कि हमारा नेक्स्ट स्टेप स्टार्ट नहीं हो रहा है तब तक के लिए हम इसे कवर करके रख देंगे। अगले स्टेप पे चलते हैं। इसके लिए हमें एक बाउल की जरूरत पड़ेगी। बाउल हमारा गहरा हो जिसके अंदर ब्रेड आसानी से चला जाए। अभी यहाँ पे मैंने सौ ग्राम बेसन लिया है जो कि वजन में लगभग सौ ग्राम है और ये दो चम्मच बेसन है। यहाँ पे मैंने फाइनली कटे हुए सब्जियों को ऐड किया, जिसमें से प्याज, टमाटर, गाजर और हरी मिर्ची है। थोड़ा सा अजवाइन मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। और यहाँ पे मैंने नेक्स्ट चीज ऐड की है हल्दी, लाल मिर्ची पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। फ्रेंड्स, यहाँ पे नमक प्लीज आप थोड़ा ध्यान से ऐड करें, क्योंकि ऑलरेडी हमने दो चीजों में नमक को ऐड कर लिया है, तो आप स्वाद के अनुसार उसे कम या ज्यादा कर लीजिए। अभी हमें क्या करना है, इन चीजों को ऐसे सूखे ड्राई मिक्स करना और थोड़ा सा पानी ऐड करके हमें इसे इस तरह से मिक्स करना है। सबसे पहले हमें एक बार में पानी को नहीं ऐड करना, इस तरह से हम बिल्कुल जैसे आटा लगाते हैं वैसे हमें पहले तो आटा लगा लेना और फिर हमें इसके बैटर की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए हम और एक्स्ट्रा पानी डालेंगे और इस तरह से इसे हम मिक्स करेंगे जिससे कि उसमें लम्प ना आए। जैसे कि हम चिले का बैटर तैयार करते हैं उसी तरह से हम इसका बैटर तैयार कर लेंगे। इस तरह की कंसिस्टेंसी उसकी होनी चाहिए, पोरिंग कंसिस्टेंसी।
अब नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। इसके लिए मैंने तवे को करा है गरम और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा Butter ऐड किया है। Butter जब मेल्ट हो जाएगा, मेल्ट हो जाने के बाद मैरिनेट किए हुए Paneer के क्यूब्स को हमने क्या करना है कि इसके ऊपर थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। यहाँ पे हम सेलो फ्राई कर लेंगे इसे। यहाँ पे देखिए मैं इसे लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर फ्राई कर ले रही हूँ और फ्राई करने के बाद से अब ये फ्राई हो चुका है तो मैंने इसे प्लेट के अंदर निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, सेम तवे के ऊपर थोड़ा सा मैं यहाँ पे cooking oil ऐड कर रही हूँ। आप cooking oil या Butter कुछ भी ऐड कर सकते हैं। और इस तरह से हमारा जो बेसन का बैटर है उसमें हम इस तरह से ब्रेड को डिप करेंगे और डिप करने के बाद हमें इस तरह से उसे तवे के ऊपर रख देना है। तो अभी देखिए मैंने तवे के ऊपर इस तरह से ब्रेड को रख दिया है और ये जो वेजीज इसमें बची हैं इसको हम इस तरह से उसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे क्योंकि वो इजीली चिल्ले के साथ नहीं जाएगा। तो अभी जब ये इसका एक साइड कुक हो जाएगा तो हम इस तरह से एक बड़े गहरे स्पैचुला का इस्तेमाल करते हुए उसके साइड को चेंज कर देंगे और जो हमने पिसी हुई हरी चटनी ली थी उसे हमें इसके ऊपर इस तरह से अप्लाई कर देना है। तो देखिए अभी हमने दोनों ब्रेड के ऊपर इस तरह से इक्वली उसको अप्लाई कर दिया है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप यहाँ पे केचप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी यहाँ पे हम जो हमारा फ्राई किया हुआ Paneer था उसके जो क्यूब्स थे उसको हम इस तरह से अप्लाई कर देंगे। और अप्लाई करने के बाद यहाँ पे जो वेजीज हैं तो यहाँ पे मैंने गाजर, प्याज, टमाटर और हरी मिर्ची इस तरह से इसके ऊपर से अप्लाई कर दिया है। बहुत ज्यादा अच्छा टेस्ट आता है, यकीन मानिए। तो ये कच्चे जो सब्जियां हैं इसे आप जरूर इसके ऊपर अप्लाई करें और इससे ये healthy भी रहने वाला है। तो इस तरह से आप सारी चीजों को अप्लाई कर दीजिए। अभी देखिए इसका जो बैक साइड है ये पक चुका है। तो आप इस तरह से गहरे स्पैचुला का इस्तेमाल करते हुए दोनों को आप इस तरह से सैंडविच की तरह से आप इस तरह से दोनों को एक साथ आप ऐड कर दीजिए और इसे दोनों साइड से अलट पलट के अच्छे से पका लीजिए। इसके साइड्स को चेंज करते वक्त आप जरूर थोड़ा सा सावधानी बरतेंगे, अदरवाइज ये बीच से टूट सकता है। तो आप इस तरह से उसके साइड को चेंज कर लेंगे और यहाँ पे देखिए ये पक चुका है। तो इस तरह से मैंने इसे बीच से कट कर दिया है और कट करने के बाद इसे मैं चटनी के साथ यहाँ पे सर्व कर रही हूँ। फ्रेंड्स, अपने जो भी comments हो उसे जरूर शेयर करें। Thank you so much for watching.